हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो एक तरफ जहां बीएड वाले छात्रों के लिए बड़ी से बड़ी भर्तियां आ रही हैं, एक भर्ती टीजीटी पीजीटी की भर्ती आई है, उसका आवेदन स्टार्ट है। वहीं पर एलटी ग्रेड की भर्ती भी जो है जल्द ही आने वाली है, उसका भी विज्ञापन कभी भी जारी किया जा सकता है। बीईओ की भी भर्ती सर पर लगी हुई है, लेकिन कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जो बिल्कुल ही लापरवाही का परिचय दे रही हैं। उन्हीं यूनिवर्सिटियों में हम बात करने वाले हैं। बहुत सारे छात्र उसको लेकर के प्रदर्शन भी किए हैं, अपने हक के लिए प्रदर्शन किए हैं, जो करना उचित भी था। तो यहां पर हम बात करेंगे कौन सी यूनिवर्सिटी है। तो सबसे पहले तो अगर आप बीएड कर रहे हैं, आपकी यूनिवर्सिटी में भी अभी परीक्षा नहीं हुआ है, या आपकी यूनिवर्सिटी से भी आपको बीएड से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी अपडेट बिल्कुल सही तरीके से दी जाती है। तो किसी भी यूनिवर्सिटी के आप छात्र हैं, पहले आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बात कर रहे हैं हम लोग rajju bhaiyya University की। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अवध यूनिवर्सिटी की बात कर रहे हैं, सीसीएसयू की बात कर रहे हैं, सीएसजेएमयू की बात कर रहे हैं। भाई मेरे, आप सभी लोगों की जो भी यूनिवर्सिटी है एक हिसाब से ठीक है, ठीक ठाक स्पीड से चल रही है। क्योंकि अगर मैं अवध यूनिवर्सिटी की बात करूं तो आप सभी लोगों का जो पेपर है जुलाई के मंथ से स्टार्ट हो जाएगा, लास्ट जुलाई में या फिर अगस्त के पहले वीक में, तो आपका खत्म हो जाएगा वहीं पर जितना भी बीएड है। लेकिन अगर हम बात करें इन छात्रों की, आप यहां देख सकते हैं इनका अभी तृतीय सेमेस्टर का भी पेपर नहीं हुआ और इन लोगों ने भी आप ही के साथ एडमिशन करवाया था 2020 में, इन्होंने भी आप ही के साथ काउंसलिंग करवाया, बट अभी इन लोगों का तृतीय सेमेस्टर भी नहीं हुआ है। अगर मान लीजिए बहुत तेज कर कर ये तृतीय सेमेस्टर जुलाई में करवा भी देते हैं तो इनको चौथा सेमेस्टर करवाने में अक्टूबर तक लग जाएगा, यानी कि बहुत लंबा समय इनका लगने वाला है। इसी को लेकर के जो छात्र है वो अपनी हक के लिए यहां पर प्रदर्शन किए हैं। पहले हम अपडेट देखते हैं क्या है अपडेट। राजेंद्र सिंह रज्जू भैया राज्य विश्वविद्यालय में मंगलवार को बीएड के छात्रों ने तृतीय सेमेस्टर परीक्षा को लेकर प्रदर्शन किया। छात्रों का कहना है कि जो है रज्जू भैया विश्वविद्यालय ने मई में परीक्षा कराने का वादा किया था, लेकिन अभी तक उसके अनुरूप कुछ नहीं हुआ। पुलिस की मौजूदगी में रावी प्रशासन के साथ छात्रों की वार्ता हुई। कुलपति ने तृतीय सेमेस्टर की परीक्षाएं जुलाई में कराने का आश्वासन दिया है। यहां पर यह बताया कम से कम प्रदर्शन हुआ तो इनको ये लगा कि यहां जुलाई में परीक्षा करा लेनी चाहिए, लेकिन अभी भी जो ये यूनिवर्सिटी है वो काफी ज्यादा पीछे है, क्योंकि अगर जुलाई में ये परीक्षा करवा भी देते हैं तो अगस्त सितंबर दो महीना इनको लग जाएगा और अक्टूबर में अब इनकी जो है परीक्षा होगी। अगर हम बात करते हैं और भी यूनिवर्सिटी की, जैसे आपको अवध वालों को लग रहा होगा मैं बहुत पीछे हूं, तो अभी भी आप पीछे नहीं हो, क्योंकि आपकी अगर अगस्त में भी परीक्षा हो जाएगा तो अगस्त में रिजल्ट भी आ जाएगा। परीक्षा के दस से बारह दिन के अंदर आपका रिजल्ट जो है अवध यूनिवर्सिटी वालों का आ जाएगा। बाकी जो भी यूनिवर्सिटियां हैं जिनका परीक्षा फॉर्म भर गया है उन सभी की परीक्षा जो है जुलाई या अगस्त के माह में हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं आप लोग rajju bhaiyya University से पीछे हो, लेकिन दिक्कत उस बात की है जो छात्र rajju bhaiyya University से बीएड कर रहे हैं और एक ही साथ के छात्र दूसरे फॉर्म में अप्लाई कर पाएंगे और ये छात्र नहीं अप्लाई कर पाएंगे, वहां पर दिक्कत होगी। कहीं ना कहीं विश्वविद्यालय प्रशासन को इस पर ध्यान देना चाहिए और जुलाई में परीक्षा कराने के बाद में जल्द से जल्द चौथे सेमेस्टर का भी परीक्षा इनको करवा लेना चाहिए। यहां पर बात करें तो यहां पर लिखा है कि परीक्षा को लेकर राज्य विश्वविद्यालय व उससे जुड़े कॉलेजों के बीएड छात्र सुबह परिसर में पहुंच गए। प्रदर्शन कर रहे छात्रों ने कहा कि नवंबर 2020 में उनका दाखिला हुआ था, प्रवेश को 19 माह बीत चुके हैं, लेकिन तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा का पता नहीं है। विश्वविद्यालय की ओर से परीक्षा की कोई तारीख घोषित नहीं की गई है। ऐसे में तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा जुलाई में कराकर चतुर्थ सेमेस्टर में उनको प्रमोट करते हुए मार्कशीट दी जाए। यहां पर ये चीजें जो छात्र मांग कर रहे हैं, यहां पर यह बताया गया है कि तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा जुलाई में कराकर चतुर्थ सेमेस्टर में उनको प्रमोट कर दिया जाए। ये बड़ी बात है और होना भी चाहिए। अगर लेट हो रहा है तो होना चाहिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जुलाई में परीक्षा कराओगे, अगस्त में रिजल्ट लाओगे तो कहीं ना कहीं जो छात्रों की मांग है बिल्कुल जायज है, कोई दिक्कत वाली बात यहां नहीं है। यहां पर कहा गया, वहीं रावी का कहना है कि बीएड की डिग्री दो साल बाद ही मिलेगी। कुलपति अखिलेश सिंह ने छात्रों को समझाने की कोशिश की पर छात्र मांग पर अड़े रहे। फिर यहां पर एक और लिखा है, पाठ्यक्रम पर मुहर के लिए 10 जुलाई की होगी बैठक। ये आपकी दूसरी न्यूज है। राज्य विश्वविद्यालय से नए सत्र से संशोधित पाठ्यक्रम लागू करने की प्रक्रिया 10 जुलाई से शुरू हो जाएगी। स्नातक और परास्नातक पाठ्यक्रम के सभी विषयों का पाठ्यक्रम अपडेट। कहीं ना कहीं अगर मैं rajju bhaiyya University की बात करें तो यहां पर दिक्कत चल रही है। आप लोग देख रहे होंगे अभी एलएलबी वाले छात्र जो है प्रदर्शन कर रहे हैं, या बीएड वाले छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं। कहीं ना कहीं परीक्षा कराने के मामले में जो है काफी ज्यादा यहां पर ये जो विश्वविद्यालय थोड़ा सा पीछे हटती नजर आ रही है, क्योंकि आए दिन आप देखते होंगे rajju bhaiyya University में किसी ना किसी चीज को लेकर, किसी ना किसी परीक्षा को लेकर के आए दिन प्रदर्शन और बवाल होता ही रहता है। वहां पर कुलपति जी ने क्या कहा, यहां पर बताया गया कि नवंबर 2020 में छात्रों का प्रवेश हुआ था, जुलाई में तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा करा दी जाएगी, चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षाएं नवंबर में संपन्न होंगी। यानी कि वही चीज यहां बता दिया गया कि नवंबर में संपन्न होंगी। दो साल का कोर्स पूरा किए बिना छात्रों को मार्कशीट नहीं दी जा सकती है। हालांकि यहां पर जो है इन्होंने बताया है कि नवंबर में अगर आपने एडमिशन कराया था तो नवंबर में ही आपका जो यहां पर कोर्स है वो कंप्लीट होगा। वहीं पर अगर हम बात करें तो बहुत सारी यूनिवर्सिटियां जो जुलाई में पेपर करवा देंगी, सीएसजेएमयू, सीसीएसयू, इन लोगों का पेपर हो जाएगा, इन लोगों का रिजल्ट आ जाएगा। तो कहने का मतलब वही यूनिवर्सिटी, मतलब वही छात्र एक ही साथ b.bed entrance exam देते हैं, एक ही साथ परीक्षा देते हैं, एक ही साथ एडमिशन करवाते हैं। फिर ऐसे छात्रों की बता रहे हैं कि हम दो साल बाद करवाएंगे, नवंबर में करवाएंगे, दिसंबर में करवाएंगे परीक्षा। बाकी यूनिवर्सिटी वाले तो आराम से कर रहे हैं, सभी लोग अभी यही एक्सक्यूज देने लगे। तो कहीं ना कहीं बीएड वाले छात्र तो सबसे पीछे हो जाएंगे, तब तक तो एलटी की भी वैकेंसी आ जाएगी, तो कहीं ना कहीं दिक्कत हो जाएगी ना इन छात्रों को। तो इनको चाहिए कि जल्द से जल्द परीक्षा करवाएं और यहां पर ये सारी चीजें ना बताएं कि नवंबर में एडमिशन हुआ है तो नवंबर में ही हम इनको देंगे। कहीं ना कहीं ये जो है बहुत ही गलत हो रहा है छात्रों के साथ, अगर मेरी मानिए तो। बाकी आप लोगों का क्या कहना है एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। तो फिलहाल के लिए अपडेट है, लेकिन जिनकी भी तृतीय सेमेस्टर उनकी परीक्षा जुलाई में करा दी जाएगी। यहां पर आप चीजें देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।